तो अभी के टाइम अगर आप मोबाइल फ़ोन मार्केट को देखोगे तो एक से बढ़कर एक स्मार्टफोन लॉन्च किए जा रहे हैं, स्पेशली बजट कैटेगरी के अंदर। और इन्फिनिक्स ने अपने हॉट सीरीज के अंदर एक और स्मार्टफोन को लॉन्च करके इस सीरीज को थोड़ा और गर्म कर दिया। तो ये है इन्फिनिक्स का Hot 40i या फिर मैं कहूँ कि एंड्रॉइड का 15 प्रो मैक्स, क्योंकि इस प्राइस बजट के अंदर आपको आठ जीबी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जीबी का स्टोरेज, फिफ्टी मेगापिक्सल के कैमरा, थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी और एक पंच होल Display के साथ ये फोन आपको कमाल के फीचर ऑफर करता है। पर क्या इस फोन को लेना सही रहेगा? बहुत ही शॉर्ट में और सिंपल तरीके से जानने की कोशिश करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना। शुरुआत Box Contents से कर लेते हैं, जहां इन्होंने सब कुछ दिया है। फोन, 18 वोल्ट का चार्जर, टाइप सी केबल और एक टीपीयू केस। कुछ भी आपको अलग से परचेज नहीं करना। इवन यहाँ Display के ऊपर इन्होंने जो प्रोटेक्टर है वो भी लगा के दिया है, तो ये चीज तो काफी सही है। इवन फोन देखने में भी काफी अच्छा है, एक रिफ्रेशिंग डिजाइन लेकर आता है। पीछे मैट फिनिश दिया है तो फोन गंदा भी नहीं होगा। देखो कैमरा हाउसिंग भले यहाँ पर आईफोन से इंस्पायर्ड है, लेकिन यहाँ पर जो मेटल फिनिश दिया है, साथ ही साथ यहाँ पर जो साइड फ्रेम के अंदर मेटल का फिनिश आपको मिलता है, वो ओवरऑल इस फोन के लुक को काफी ज्यादा इनहेंस कर देता है। और तो और ये फोन आपको इस प्राइस में I P fifty three rating भी ऑफर कर रहा है। इसके साथ ही फोन का जो इन हैंड फील है वो भी काफी अच्छा है। फोन काफी पतला है, साथ ही साथ पांच हजार एम एच की बैटरी लेकर आता है, लेकिन उसके बावजूद आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील होगा। इसका जो वेट मैनेजमेंट है वो भी काफी अच्छे से किया है, तो बिल्ड और लुक्स के मामले में तो डिवाइस काफी सॉलिड है। अब सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, जो कि बहुत ही अच्छे से और काफी फास्ट काम कर रहा है। साउंड के लिए नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो सिंगल स्पीकर दिया है, जो कि काफी लाउड है, लेकिन डिटेल्स आपको डिसेंट टाइप के ही देखने को मिलेंगे। अब फ्रंट से ये एक पंच होल वाला एच डी प्लस Display है, जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। अब Display के साथ में कलर्स तो मुझे काफी अच्छे लगे और जो क्वालिटी है वो भी अच्छी है। यूट्यूब के ऊपर सिर्फ सेवन ट्वेंटी पी तक के वीडियोस आप देख सकते हो। Display ब्राइटनेस इतनी है कि आउटडोर के अंदर विजिबल है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट के अंदर आप उतना अच्छे से यूज नहीं कर पाओगे। लेकिन इस फोन के Display में जो मैजिक रिंग का फीचर मिलता है वो काफी इंटरेस्टिंग है। लाइक जब आप फोन अनलॉक करते हो, बैटरी को चार्ज करते हो या फिर कॉल करते टाइम बैकग्राउंड में कोई ऐप यूज करते हो, तो काफी कूल एनिमेशन के साथ में ये बड़ा हो जाता है, जो कि देखने में काफी अच्छा और काफी कूल लगता है। आप सॉफ्टवेयर में ये डिवाइस एंड्रॉइड 13 के ऊपर चल रहा है, जो कि इन्फिनिक्स के XOX के 13 वर्जन पर बेस है। जितना मैंने सॉफ्टवेयर को यूज करके देखा है, कोई बग्स वगैरह मुझे फील नहीं हुए। सॉफ्टवेयर काफी स्टेबल है और काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज भी है। ब्लॉटवेयर भी इन्होंने पहले के मुकाबले काफी कम कर दिए हैं और सॉफ्टवेयर में इन्होंने फीचर्स भी ऐड किए हैं, जैसे कि डुअल ऐप्स आप क्रिएट कर सकते हो, ऐप लॉक कर सकते हो। इसके अलावा जो रैम है उसको आप अप टू सिक्सटीन जीबी तक एक्सपेंड भी कर पाओगे। और गूगल डायलर नहीं है तो किसी की भी आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब सीधा इस डिवाइस की Performance पे आ जाते हैं, तो ये डिवाइस पावर करता है यूनी एसओसी टी सिक्स जीरो सिक्स के प्रोसेसर को, जो कि इन्फिनिक्स के काफी सारे फोन्स में पहले भी देखने को मिला है। प्राइस के अकॉर्डिंग अच्छा प्रोसेसर है। अंततः स्कोर दो लाख चालीस हजार से ऊपर निकल कर आते हैं। आठ जीबी फिजिकल रैम मिलती है और सॉफ्टवेयर से आप आठ जीबी और बढ़ा सकते हो, मतलब सिक्सटीन जीबी तक आप इसकी रैम को एक्सपेंड कर सकते हो। डे टू डे में जितने भी नॉर्मल टास्क होते हैं ये फोन बहुत ही आराम से करवा देगा, फोन बिल्कुल भी नहीं अटकेगा।
ऐप ओपनिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है, मल्टीटास्किंग भी आप कर सकते हो। इसके अलावा जो रैम मैनेजमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा है। एक बार अगर आपने ऐप ओपन कर लिया तो लंबे टाइम तक रैम के अंदर रहता है। अब नॉर्मल टास्क के साथ साथ जिनको कैजुअल गेमिंग करनी है तो उनको ये फोन गेमिंग भी करवा देगा। लाइक बीजीएमआई मैंने इसके साथ में खेला था तो वहां पर आपको स्मूथ पे अल्ट्रा सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। जायरो प्लेयर हो तो वहां पर आपको थोड़ा डिले देखने को मिलेगा, तो गेम प्ले उतना बेस्ट तो नहीं बोलूंगा, लेकिन हाँ कैजुअल गेमिंग आप इसके साथ में कर सकते हो। इसके अलावा इस फोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, साथ ही साथ एटीन वोल्ट का जो चार्जर है वो भी इसके साथ में मिलता है। बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो हेवी से हेवी यूजेज के अंदर भी ये फोन आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से निकाल के दे देगा, वहां पर कोई दिक्कत नहीं है। Network रिसेप्शन के अंदर फोर जी डिवाइस है, डुअल वोल्टी डुअल वाईफाई को भी सपोर्ट करता है और कॉलिंग के लिए यहाँ पर आपको सिंगल माइक होने के बावजूद जो कॉल क्वालिटी वो भी काफी बढ़िया देखने को मिलेगी। स्टोरेज की बात करें तो वैसे तो कोई जरूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको out of the box two fifty six GB का स्टोरेज मिलता है, लेकिन फिर भी अगर आप मेमोरी कार्ड लगाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का ऑप्शन दिया है। अब बात करते हैं इसके अगले फीचर के बारे में जो इस फोन के कैमराज, लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर देना और एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा में यहाँ पर पीछे की तरफ आपको काफ़ी बड़े बड़े सेंसर देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर काम का सिर्फ एक सेंसर है, वह है 50 मेगापिक्सल का सेंसर, जिससे दिन में फोटोज लेते हो तो फोटोज काफ़ी अच्छे आते हैं, डिटेल्स भी अच्छे देखने को मिलेंगे, स्किन टोन्स और कलर्स भी मुझे काफ़ी सही लगे। इवन जो लाइट कंट्रोल है वो भी कैमरा काफ़ी अच्छे से कर लेता है। लेकिन अगर बात आती है पोर्ट्रेट शॉट्स की तो वहाँ पर लाइट कंट्रोल उतना अच्छे से नहीं हो पाता है। वहीं पर ही जो एज डिटेक्शन है फोटोज़ के अंदर वो इतना एक्यूरेट नहीं है, तो वहाँ पर इन्फिनिक्स को थोड़ा सा काम करने की ज़रूरत है। नाइट के अंदर आप मेन कैमरा से फोटोज़ लेते हो तो फोटोज़ ब्राइट तो होते हैं, कलर और स्किन टोन्स भी काफ़ी सही रखता है। हाँ, जो डिटेल्स होती है वो दिन के मुकाबले आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती, बट ओवरऑल नाइट के अंदर आप जो Rear Cam है उसको यूज़ कर सकते हो। अब इस फोन में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है, जहां से अगर आप दिन में फोटोज लेते हो तो डिटेल्स आपको बहुत ही अच्छे देखने को मिलेंगे, साथ ही साथ स्किन टोन्स और कलर्स भी काफी नेचुरल से ही रखता है। बट Rear Cam की तरह पोर्ट्रेट फोटोज में जो लाइट कंट्रोल है यहाँ पर उतना अच्छे से काम नहीं कर रहा है। और लो लाइट के अंदर इसका जो सेल्फी कैमरा भाई बहुत ही ज़्यादा इनकंसिस्टेंट है, 32 मेगापिक्सल का है लेकिन डिटेल्स बहुत ही ज़्यादा कम आते हैं, नॉइज भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इस फोन का जो कैमरा है वो दिन के अंदर अच्छा है। एचडीआर को थोड़ा सा इंप्रूव करने की जरूरत है। लो लाइट के अंदर जो कैमरा है उतना यूजेबल नहीं है, लेकिन प्राइस पॉइंट को देखते हुए मैं ज़्यादा शिकायत नहीं करूंगा। अगर वीडियोस की बात करें तो Rear Cam हो या फिर फ्रंट कैमरा, दोनों से ten eighty P thirty F P S तक की वीडियोज आप बना सकते हो। वीडियो क्वालिटी दोनों के साथ में डिसेंट टाइप की होती है, लेकिन वीडियोज स्टेबल नहीं होते। अब सबसे लास्ट में बात करते हैं कि फोन कैसा है, तो दस हजार से कम के बजट में अगर आप एक फोर जी फोन देख रहे हो तो डेफिनेटली ये काफी अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। फोन के अंदर आपको सारे फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, पंच होल Display आपको मिल रहा है, ज्यादा रैम ज्यादा स्टोरेज का ऑप्शन आपको मिल रहा है, साथ ही साथ बैटरी बैकअप काफी अच्छा है और फोन का जो प्रोसेसर वो भी आपको डिसेंट टाइप का देखने को मिलता है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो एक काफी अच्छा ऑप्शन है, देखना चाहो तो देख सकते हो। बाकी आप बताओ कि आपको ये फोन कैसा लगा, कोई सवाल है कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।